Hello students, welcome back to our YouTube channel Pharma Brains. Student, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक new easy and important topic के बारे में, that is pharmaceutical aerosols, जो किसी भी तरीके के फार्मेसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट है। स्पेशली साइंटिस्ट के नेम, ईयर्स, प्रोपेलेंट के एग्जांपल्स, compressed gas के examples, containers, types of container, almost जितने भी हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को अच्छे से समझे और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल इसके introduction के बारे में, then हम डिस्कस करेंगे इसके एडवांटेजेस एंड Disadvantages के बारे में, then हम डिस्कस करेंगे इसके Formulation के बारे में। तो स्टूडेंट, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स मिलते रहें, एंड शेयर करें ताकि दूसरे स्टूडेंट्स को भी हमारी वीडियो से बेनिफिट मिल सके। कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको हमारा एफर्ट कैसा लग रहा है। तो स्टूडेंट, स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो, जो कि हमारा फार्मास्यूटिकल Aerosols का PART-1 है। तो स्टूडेंट, ये फार्मास्यूटिकल Aerosols क्या होते हैं? ये प्रेशराइज और डिस्पर्स फेज डोसेज फॉर्म होते हैं। मीन्स ऐसे डोसेज फॉर्म जिनको बहुत ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करके प्रिपेयर किया जाता है। तो इनमें प्रेशर अप्लाई किया जाता है, इसलिए इनकी जो पैकेजिंग होती है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट होती है। इन्हें पैक करने के लिए डिफरेंट टाइप्स के कंटेनर्स यूज़ किए जाते हैं एंड जो भी कंटेनर हम यूज़ करते हैं वो डिफरेंट मटीरियल के बने हुए होते हैं, like glass, plastic, metal etcetera. इनके कई फॉर्म्स अवेलेबल होते हैं, like spray, foam, liquid, semi semi solid, इन सब के फॉर्म में ये अवेलेबल होते हैं। किसी भी पर्टिकुलर एरिया के ट्रीटमेंट के लिए हम इन्हें यूज़ कर सकते हैं, बहुत ईजीली हम इनको यूज़ कर सकते हैं। फर्दर डिटेल में डिस्कस करेंगे इसके बारे में हमारी नेक्स्ट स्लाइड्स में। तो फर्स्ट क्या है इसका introduction. Introduction में हम फर्स्टली डिस्कस करेंगे इसकी बेसिक डेफिनेशन के बारे में। तो ये Aerosols क्या होते हैं? ये डिस्पर्स फेज सिस्टम है। मींस ऐसा सिस्टम जिसमें जो भी हमारे एक्टिव इंग्रेडिएंट होते हैं, वन और मोर एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं, चाहे वो सॉलिड ड्रग पार्टिकल हो या लिक्विड ड्रॉपलेट्स हो, वो क्या होते हैं, डिस्पर्स हो जाते हैं। किसमें? हमारे कंटिन्यूस फेज में। हमारा कंटिन्यूस फेज क्या है? प्रोपेलेंट, जो कि हमारा गैशियस मीडियम होता है जिसमें हमारे ड्रग्स पार्टिकल क्या होते हैं, डिस्पर्स हो जाते हैं। तो aerosols can be defined as the disperse phase system in which very fine solid drug particles और liquid droplet get disperse in the propellant which act as a continuous phase, जो कैसे एक्ट करता है, as an continuous phase act करता है। नेक्स्ट मूव ऑन करेंगे हमारी नेक्स्ट डेफिनेशन पे। तो ये क्या होते हैं स्टूडेंट? ये प्रेशराइज्ड डोसेज फॉर्म होते हैं। मींस ऐसे डोसेज फॉर्म जिनको प्रेशर अप्लाई करके प्रिपेयर किया जाता है, जिसमें वन और मोर एक्टिव इंग्रेडिएंट प्रेजेंट होता है। तो ये क्या होता है स्टूडेंट, जो भी हमारे फाइन डिस्पर्जन होता है किसका, लिक्विड और सॉलिड मटेरियल का है, किसमें होता है, कंटिन्यूस फेज में। तो और हमारा कंटिन्यूस फेज क्या होता है, गैशियस मीडियम हमारा कंटिन्यूस फेज होता है। तो अपॉन एक्चुएशन क्या होता है स्टूडेंट, जो भी हमारा प्रोडक्ट कॉन्सेंट्रेट हमारे कंटेनर में प्रेजेंट होता है वो क्या होता है, एक्सपेल होता है out of the container. And जो इनका साइज होता है वो कितना होता है, 50 माइक्रोमीटर से भी स्मॉल होता है। ये स्मॉलर होते हैं एज कंपेयर टू 50 माइक्रोमीटर। ठीक है, तो it can be defined as An aerosol is a pressurized dosage form containing one or more therapeutic active ingredients which upon actuation emit a fine dispersion of a liquid or solid material in a gaseous medium containing size smaller than 50 micrometer. तो क्या होते हैं स्टूडेंट, इनका जो साइज होता है वो स्मॉल होता है 50 माइक्रोमीटर से। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे इनके डेवलपमेंट के बारे में। तो ये जो इनका जो एरोजल का यूज़ कब किया गया था स्टूडेंट, इन द ईयर 1942 में। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किसने यूज़ किया था? गुड यू एंड सोलिवियन ने यूज़ किया गया था। इन्होंने यूज़ किया था इन द ईयर 1942 में। अब किस लिए यूज़ किया गया था? इंसेक्टिसाइड्स के लिए। तो फर्स्ट टाइम जो एरोजल्स का यूज़ किया गया था वो इंसेक्टिसाइड्स के लिए यूज़ किया गया था। लेटर इनमें और डेवलपमेंट हुई। तो फर्दर डेवलपमेंट के बाद क्या हुआ था स्टूडेंट, इन द ईयर 1950 जो एरोजल्स यू प्रिपेयर किए गए थे वो किस लिए यूज़ किए जाते थे? टॉपिकल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए यूज़ किए जाते थे। फर्दर इसमें और डेवलपमेंट हुई तो इन द ईयर 1955 में जो फार्मास्यूटिकल एरोजल्स प्रिपेयर किए गए थे उनको कहाँ एडमिनिस्टर करते थे हम? रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट्स में एडमिनिस्टर करने के लिए यूज़ किए जाते थे। तो ये सारी जो हिस्ट्री है इसकी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ईयर एंड जो भी इसके एडमिनिस्ट्रेशन के हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ इस टॉपिक को अच्छे से प्रिपेयर करें। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं इसके एडवांटेजेस के बारे में। तो स्टूडेंट एरोजल्स जो होते हैं वो ईजिली हम इनको कन्वीनियंटली यूज़ कर सकते हैं। किसी भी जो भी हमारा अफेक्टेड एरिया है, पर्टिकुलर एरिया पर भी हम जो हमारा ड्रग है उसको डायरेक्टली डिलीवर कर सकते हैं। ऑक्सीजन और मॉइस्चर सेंसिटिविटी जो ड्रग्स होते हैं उनको भी हम इस फॉर्म में दे सकते हैं, डिस्पेंस कर सकते हैं। स्टूडेंट एज ये कंटेनर में पैक्ड होते हैं, टोटली पैक्ड होते हैं, तो इनकी जो स्टरिलिटी होती है प्रोडक्ट की वो भी बैलेंस रहती है, मेंटेन रहती है। स्टूडेंट एज हम इसको अफेक्टेड एरिया पे जो हमारा साइट है, अफेक्टेड साइट है, उस पर हम क्या करते हैं, डायरेक्टली ड्रग को डिलीवर कर सकते हैं। तो इनका जो रेट ऑफ रिस्पॉन्स होता है वो बहुत ज़्यादा रैपिड होता है, फास्टली हमको इसका रिस्पॉन्स मिल जाता है। ये हेपेटिक फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म को अवॉइड करते हैं। इनका यूज़ सिस्टमिक और लोकल एप्लीकेशन के लिए भी यूज़ किया जाता है। स्टूडेंट जो हमारे कंटेनर्स होते हैं उसमें वॉल्व्स प्रेजेंट होते हैं। मेट्रेड डोज वॉल्व जो होता है उससे क्या होता है स्टूडेंट, जो हमारा एक्यूरेट डोज है एडमिनिस्टर, जितना अमाउंट हमें डोज का एडमिनिस्टर करना है उतना अमाउंट हम एक्यूरेट अमाउंट यूज़ कर सकते हैं, उतना एक्यूरेट अमाउंट ले सकते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है स्टूडेंट, जो हमारा डोसेज का जो वेस्ट होता है वो नहीं होगा, मिनिमाइज हो जाएगा। ठीक है, प्रिवेंट कर सकते हैं हम डोज के वेस्ट को।
तो ऐसे डिसीजेस, कुछ डिसीजेस ऐसे होती है लाइक अस्थमा, तो इसमें क्या होता है स्टूडेंट, जो हमारी स्पेसिफिक साइट होती है, स्पेसिफिक जहाँ पर हमें ड्रग को डिलीवर करना होता है स्पेसिफिक साइट पे, तो इससे इस जो हमारे फार्मास्यूटिकल एरोसोल्स होते हैं इससे हमें वो भी अचीव कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स के जो डोसेज फॉर्म होते हैं ये क्या होते हैं, वायबल होते हैं, वायबल अल्टरनेटिव्स होते हैं। अगर जब हम उनको ओरली एडमिनिस्टर करते हैं तो जो ड्रग की एंटाइटी होती है वो क्या शो करती है, इरेटिक फार्माकोकाइनेटिक शो करती है, इफेक्ट शो करती है। तो स्टूडेंट किसी भी ऑइंटमेंट क्रीम को जब हम स्किन पे अप्लाई करते हैं तो क्या होता है, उस पर्टिकुलर एरिया पे इरिटेशन होती है, तो उस इरिटेशन को कम करने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए टॉपिकल एरोसोल्स को भी हम यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं इसके डिसएडवांटेजेस पे। तो स्टूडेंट ये जो हमारे फार्मास्यूटिकल एरोसोल्स होते हैं ये कॉस्टली फॉर्मुलेशन होते हैं, इनमें प्रोपेलेंट यूज़ किए जाते हैं। तो जो ऐसे प्रोपेलेंट्स होते हैं कुछ जैसे कि फ्लोरिनेटेड हाइड्रोकार्बन्स, ये क्या होते हैं स्टूडेंट, ये एरोसोल्स प्रोडक्ट में प्रेजेंट होते हैं। एंड इनके अगर जब हम इनको रिपीटेडली यूज़ करेंगे तो इससे क्या होगा, कार्सिनोटॉक्सिक इफेक्ट शो होता है। मीन्स कैंसर के जो टॉक्सिक इफेक्ट्स होते हैं हमें वो भी हो सकते हैं इनको रिपीटेड यूज़ पर, तो हमें इनको अवॉइड करना चाहिए। ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक है प्रोपेलेंट का, जिसे आपको याद रखना है, ठीक है। तो स्टूडेंट एज हमने आपको बताया कि जो हमारे प्रोपेलेंट है वो हाई प्रेशर पे प्रिपेयर होते हैं। ये क्या होते हैं, प्रेशराइज्ड डोसेज फॉर्म होते हैं, ठीक है। तो जो भी हम कंटेनर यूज़ करते हैं उनको क्या करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा प्रेशर को टॉलरेट करना पड़ता है। तो ऐसे कंटेनर्स कुछ ऐसे होते हैं जो इस प्रेशर को टॉलरेट नहीं कर सकते, नहीं कर पाते, तो क्या होता है, इनका एक्सप्लोजन हो जाता है। तो इसीलिए ये भी इनका एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। नेक्स्ट आते हैं इनके फॉर्मुलेशन पे। तो स्टूडेंट जो भी हमारा Formulation जो प्रेजेंट होता है कंटेनर में, जो भी हमारा प्रोडक्ट कॉन्सेंट्रेट प्रेजेंट होता है, वो उसकी डिलीवरी कैसे होती है, जो कंटेंट प्रेजेंट होता है उसकी डिलीवरी कैसे होती है, किस पे डिपेंड होती है, वॉल्व्स पर। जो वॉल्व असेंबली होती है कंटेनर, एक्चुएटर एंड प्रोपेलेंट पे डिपेंड होती है। तो वन बाय वन डिस्कस करेंगे इन सब के बारे में डिटेल में। तो फर्स्ट हम डिस्कस करेंगे इसके प्रोपेलेंट के बारे में। तो ऐसे हमने पहले भी बताया स्टूडेंट, प्रोपेलेंट क्या करते हैं, ये फोर्स को डेवलप करते हैं। जब वॉल्व ओपन होता है तो ये क्या करते हैं, फोर्स डेवलप करते हैं, फोर्स बढ़ाते हैं कंटेनर में। तो इसकी वजह से क्या होगा, जो भी हमारा प्रोडक्ट कॉन्सेंट्रेट प्रेजेंट होता है कंटेनर में वो क्या होगा, एक्सपेल हो जाएगा आउट ऑफ द कंटेनर, ठीक है, कंटेनर से बाहर आ जाएगा।
तो स्टूडेंट ये जो हम एज हमने आपको बताया था कि डिफरेंट फॉर्म्स में होते हैं, जो हमारे फार्मास्यूटिकल एरोसोल्स होते हैं वो डिफरेंट फॉर्म्स में अवेलेबल होते हैं, like spray, foam, semi solid, liquid. तो स्टूडेंट जो भी फॉर्म में हमारा प्रोडक्ट प्रेजेंट होता है इनसाइड द कंटेनर, प्रोपेलेंट क्या करते हैं उसी फॉर्म में जो हमें हमारा फॉर्मुलेशन है उसी फॉर्म में क्या करते हैं प्रोडक्ट को डिलीवर करते हैं। तो स्टूडेंट ये जो हमारे प्रोपेलेंट होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, टू टाइप्स के होते हैं। तो फर्स्ट क्या होता है लिक्विड, जिसे हम liquefied gas भी कहते हैं। इसमें एग्जांपल्स क्या है, chlorofluorocarbons, hydrochlorofluorocarbons, hydrofluorocarbons and hydrocarbons. ये सारे एग्जांपल्स इंपॉर्टेंट हैं, इन सारे एग्जांपल्स को नोट कर लें और याद कर लें। सेकंड क्या है इसके, सेकंड टाइप क्या है, compressed gas. ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके एग्जाम्पल क्या है, नाइट्रोजन, नाइट्रस ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड। तो वन बाय वन हम दोनों प्रोपेलेंट्स के टाइप्स को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट क्या है, liquefied gas. तो student as the name suggest ये क्या है, liquefied gas है, गैसेस है। liquefied मीन्स ऐसी गैसेस जिनको कंप्रेस करके लिक्विड में कन्वर्ट कर दिया है, तो इसे क्या कहते हैं हम, liquefied गैसेस कहते हैं। तो इसमें फर्स्ट क्या है, chlorofluorocarbon, C F C propellant, ठीक है। तो इसे और क्या कैसे और क्या कहते हैं, फ्रियॉन्स भी कहते हैं। तो यहाँ पे पी इलेवन मीन्स ये P stand for propellant, P P किसके लिए स्टैंड करता है, प्रोपेलेंट के लिए। तो means P eleven is equal to propellant eleven. इसका और क्या कहते हैं, ट्राइक्लोरोफ्लोरोमीथेन। नेक्स्ट क्या है, प्रोपेलेंट ट्वेल्व, जिसे हम और क्या कहते हैं, डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमीथेन। नेक्स्ट क्या है, P one hundred and fourteen से हम क्या कहते हैं और डाइक्लोरो टेट्राफ्लोरोइथेन, ठीक है। तो ये जो स्टूडेंट प्रोपेलेंट होते हैं, ये जो पी की सीरीज़ है, P eleven, P twelve, P one hundred and fourteen, ये जो प्रोपेलेंट होते हैं इनमें इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, इनकी टॉक्सिसिटी बहुत कम होती है, लो टॉक्सिसिटी होती है, एंड ये क्या होते हैं, नॉन इन्फ्लेमेबल होते हैं। का जो नेचर होता है वो नॉन इन्फ्लेमेबल होता है, तो इसीलिए ये जो प्रोपेलेंट है वो यूज़ किए जाते हैं इनकी इसी प्रॉपर्टी की वजह से। और ये क्या होते हैं, ये रिलेटिवली इनर्ट होते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारा, hydrochlorofluorocarbons H C F C and hydrofluorocarbons H F C. तो इसमें एग्जांपल्स क्या हैं, ये सारे एग्जांपल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ इन सारे एग्जांपल्स के नोट्स बना लें। Chloro chlorodifluoromethane, trifluoro monofluoroethane, chlorodifluoroethane, heptafluoropropane, ये सारे क्या हैं, H H C F C and H F C के एग्जाम्पल्स हैं। तो इन सारे एग्जाम्पल्स को अच्छे से याद करें। सी क्या है, हाइड्रोकार्बन्स, इसमें एग्जाम्पल्स क्या हैं, N butane, isobutane, propane, pentane, hexane.
स्टूडेंट, ये जो हाइड्रोकार्बन्स की प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, ये इन्वायरमेंटल में एक्सेप्टेंस होते हैं, इन्वायरमेंटल एक्सेप्टेंस होता है इनका, मीन्स इन्वायरमेंट में एक्सेप्ट कर लिए जाते हैं। इनकी जो टॉक्सिसिटी होती है, टॉक्सिसिटी का जो लेवल होता है वो भी बहुत कम होता है और ये नॉन रिएक्टिव होते हैं, इसीलिए इनको टॉपिकल फार्मास्यूटिकल एरोजल्स के प्रिपरेशंस के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो जो हार्ड, जो हाइड्रोकार्बन्स होते हैं ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं स्टूडेंट, जो हमारा कंटेनर में जो कंटेंट प्रेजेंट होता है, जो फॉर्मुलेशन प्रेजेंट होता है, ये उनकी एक्वस लेयर के टॉप पे प्रेजेंट होते हैं। जो एक्वस लेयर कंटेनर में प्रेजेंट होती है उसकी टॉप पे प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब इनका वर्क क्या होता है, ये क्या करते हैं, एज द प्रोपेलेंट का वर्क क्या होता है, ये फोर्स को डेवलप करते हैं। तो ये क्या करते हैं, फोर्स को प्रोवाइड करते हैं ताकि जो हमारा प्रोडक्ट है, जो कंटेंट है, वो क्या, क्या हो, जो कंटेनर से आउट आ सके, ठीक है, कंटेनर से एक्सपेल हो सके। तो इसका ड्रॉबैक क्या है, इसका Disadvantage क्या है, ये फ्लेमेबल होते हैं एंड एक्सप्लॉइट भी हो सकते हैं। तो नेक्स्ट डिस्कस करेंगे हम compressed gas के बारे में। तो ये compressed गैसेस क्या होते हैं, nitrogen, nitro, nitrogen, nitrogen dioxide and carbon dioxide. ये क्या है, ये प्रोपेलेंट है compressed gas के, जो किस फॉर्म में डिस्पेंस होते हैं, फाइन मिस्ट, फोम और सेमी सॉलिड के फॉर्म में डिस्पेंस होते हैं। तो स्टूडेंट ये कैसे प्रोड्यूस होते हैं, वेट spray के, फेयरली वेट spray के फॉर्म में ये प्रोड्यूस होते हैं। जो इनका फोम फॉर्म होता है ना स्टूडेंट, जो फोम फॉर्म होता है ये स्टेबल नहीं होता अगर हम इसको कंपेयर करते हैं liquefied gas propellant से, उनके कंपैरिजन में ये स्टेबल नहीं होता। Unlike the aerosols prepared with liquefied gas propellant, there is no propellant reservoir. यहाँ पर इसमें क्या होता है, अगर हम कंपेयर करें liquefied gas propellant से, तो जो एरोसोल्स होते हैं liquefied gas प्रोपेलेंट से प्रिपेयर्ड, उनमें उनसे अगर कंपेयर करें तो compressed gas में क्या होता है, किसी भी तरीके का कोई रिजर्वियर नहीं होता। तो स्टूडेंट ये जो हमारे compressed gas propellant होते हैं ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं, जो है कंटेनर का जो हेड स्पेस होता है ना वहाँ प्रेजेंट होते हैं। और ये क्या करते हैं, एज जो अदर वर्क अदर प्रोपेलेंट कहते हैं, ये फोर्स को डेवलप करते हैं, फोर्स को इंक्रीज करते हैं इनसाइड दी कंटेनर। क्या करते हैं, फोर्स को बढ़ाते हैं। तो जब ये फोर्स को बढ़ाते हैं तो क्या होता है, जो हमारा प्रोडक्ट होता है कंटेनर में प्रोडक्ट जो प्रेजेंट होता है वो क्या होता है, एक्सपेल हो जाता है कंटेनर से बाहर, ठीक है। तो इसके लिए हमें ज़्यादा प्रेशर को रिक्वायरमेंट होती है, ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करना पड़ता है, हायर, हायर गैस प्रेशर की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। अब इनके यूजेस देख लेते हैं। फूड प्रोडक्ट के लिए यूज़ किए जाते हैं, डेंटल क्रीम्स के लिए यूज़ किए जाते हैं, हेड प्रिपरेशंस के लिए एंड ऑइंटमेंट के लिए भी ये यूज़ किए जाते हैं। इस टाइप के जो फार्मास्यूटिकल एरोसोल्स होते हैं उनके प्रिपरेशन के लिए यूज़ किए जाते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट आते हैं इसके कंटेनर पे। तो ये जो कंटेनर्स होते हैं जनरली किसके बने हुए होते हैं, ग्लास, मेटल। मेटल में भी कई टाइप्स होते हैं इनके, tin, tin plated steel, aluminium and stainless steel and plastic, ठीक है। तो जो भी हम, एज मैंने आपको पहले भी बताया कि स्टूडेंट जो भी हम कंटेनर का सिलेक्शन करते हैं वो किसके बेसिस पे होता है, वो प्रेशर के बेसिस पे होता है, ठीक है। जितना ज़्यादा वो प्रेशर अ, प्रेशर को टॉलरेट कर सकता है उतना ही अच्छा मटेरियल होता है वो, ठीक है। उतना ही अच्छा हम कंटेनर को यूज़ कर सकते हैं, उतना ही अच्छा कंटेनर हम सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। जो भी हम कंटेनर सिलेक्ट करें, इन शॉर्ट आप ऐसे समझ लें कि जो भी हम कंटेनर सिलेक्ट कर रहे हैं उस, उसके अंदर इतनी कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि वो हाई प्रेशर पे भी स्टैंड ले सके, ठीक है, एक्सप्लॉइट ना हो जाए। तो स्टूडेंट जो हमारे कंटेनर का जो प्रेशर होता है, मैक्सिमम प्रेशर कितना होता है, 140 to 180 P S I G, means pounds per square inch gauge. And temperature कितना होता है, 130 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है। तो एटलीस्ट जो भी हम सिलेक्शन कर रहे हैं कंटेनर का वो इतने प्रेशर को और इतने टेम्परेचर को टॉलरेट करना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे जो हमारे कंटेनर के एरोसोल्स के जो कंटेनर हैं उनकी प्रेशर लिमिटेशन को, ठीक है। तो फर्स्ट क्या है, कंटेंट मटेरियल। यहाँ पर सारे मटेरियल दिए गए हैं। नेक्स्ट कॉलम में क्या दिया गया है, maximum pressure according to P S I G unit, जो इनका मैक्सिमम प्रेशर कितना होना चाहिए वो है। एंड नेक्स्ट क्या है, temperature. Temperature according to degree Fahrenheit कितना होना चाहिए, कितना टॉलरेट करना चाहिए। तो अगर हम टिन प्लेटेड स्टील मटेरियल को यूज़ कर रहे हैं तो उसमें मैक्सिमम प्रेशर कितना होना चाहिए, कितना टॉलरेट करना चाहिए वो 180, एंड टेम्परेचर कितना 130, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, अनकोटेड ग्लास, तो इसमें कितना प्रेशर अप्लाई हो सकता है, लेस देन 18, ठीक है, एंड टेम्परेचर 70। नेक्स्ट क्या है, कोटेड ग्लास, इस, इसमें मैक्सिमम प्रेशर कितना होना चाहिए, लेस देन 25 एंड टेम्परेचर 70। नेक्स्ट क्या है, एल्यूमिनियम, इसमें मैक्सिमम प्रेशर कितना होना चाहिए, 180 एंड टेम्परेचर कितना होना चाहिए, 130। नेक्स्ट क्या है हमारा मटीरियल, स्टेनलेस स्टील, तो इसमें मैक्सिमम प्रेशर कितना होना चाहिए according to P S I G unit, 180। Next the temperature, तो टेम्परेचर कितना होना चाहिए, 130 डिग्री फ़ारेनहाइट। लास्ट क्या है हमारा, लास्ट मटेरियल प्लास्टिक, इसमें मैक्सिमम प्रेशर कितना होना चाहिए, लेस देन 25, ठीक है, and temperature should be 70।
तो फर्स्ट हम डिस्कस करेंगे ग्लास के बारे में। तो स्टूडेंट एज हम सब जानते हैं कि ग्लास की एक बहुत ही स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक होती है कि ये ब्रिटल होते हैं, मीन्स ईजिली ब्रेक हो जाते हैं। तो इसकी एक तरीके की लिमिटेशन है जिसकी वजह से ये ज़्यादा प्रेशर अप्लाई नहीं कर सकते, ज़्यादा ज़्यादा प्रेशर को टॉलरेट नहीं कर सकते। तो ग्लास के जो कंटेनर्स होते हैं उसके हम उन्हीं उन्हीं प्रोडक्ट को वो स्टोर करने के लिए यूज़ करते हैं, उन्हीं एरोसोल्स को स्टोर करने के लिए यूज़ करते हैं जिनमें कम प्रेशर अप्लाई किया जाता है। तो one of the material is glass whose brittleness limit its use in aerosol container. ठीक है, नेक्स्ट क्या है, ये जो ग्लास कंटेनर्स होते हैं इनको लोअर प्रेशर पे ही यूज़ किया जाता है। एंड जब हम लो अमाउंट के प्रोपेलेंट को यूज़ करते हैं, सच एज जो इनका प्रेशर कितना होना चाहिए, 25 से कम होना चाहिए। एज हमने पिछले टेबल में भी देखा कि जो इनका प्रेशर होता है वो 25 से ले, लेस देन होना चाहिए। एंड जो प्रोपेलेंट इसमें प्रेजेंट होते हैं वो कितना होना चाहिए, 15% से लेस होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, अब स्टूडेंट ये जो हमारे ग्लास कंटेनर्स होते हैं वो हमने पहले बताया इनकी ये ब्रिटल होते हैं। ठीक है, तो ये इजीली ब्रेक हो जाते हैं। तो इनकी जो ब्रेकेजिंग की प्रॉपर्टी होती है उससे प्रिवेंट करने के लिए, उसे प्रोटेक्ट करने के लिए क्या होता है, हम इसमें कोटिंग डालते हैं। किसकी कोटिंग डालते हैं, प्लास्टिक की टू लेयर की कोटिंग डालते हैं। ठीक है, तो vinyl vinyl resins and epoxy resins, ये दो टाइप के प्लास्टिक के कोटिंग होती है। बट इसमें जो विनाइल रेजिन होता है वो जो हमारा हाई टेम्परेचर होता है स्टीम का, लाइक 200 डिग्री फ़ारेनहाइट, इसको टॉलरेट नहीं कर सकता, इस पर रेजिस्ट नहीं कर सकता। लेकिन जो हमारे एपॉक्सी रेजिन्स होते हैं वो इतना टेम्परेचर पे रेजिस्ट कर सकते हैं। तो ये जो ये जो हमारी कोटिंग होती है प्लास्टिक की, जो टू लेयर की जो कोटिंग होती है वो कैसे टाइप के प्रोडक्ट के लिए सूटेबल होती है, low pH water based product के लिए सूटेबल होती है। नेक्स्ट आते हैं हम डिस्कस करेंगे मेटल्स के बारे में। मेटल में भी कई क्लासेस के बारे में हम डिस्कस करेंगे, इसके सब क्लास के बारे में। फर्स्ट क्या है, टिन प्लेटेड स्टील कंटेनर। तो ये क्या प्रोवाइड करते हैं, लाइट एंड इनएक्सपेंसिव होते हैं। ये कंटेनर्स क्या होते हैं, इन इनएक्सपेंसिव होते हैं। एंड इसकी जो कंटेनर की जो बोथ the sides होती है, इनर एंड आउटर दोनों जो साइड्स होती है उसमें स्टील प्लेट्स की शीट्स होती है। सो, इससे क्या होता है स्टूडेंट, ये जो कंटेनर में जो कोरोजन होता है उससे भी ये प्रिवेंट करते हैं। एज वेल एज जो फॉर्मुलेशन एंड जो टिन के बिटवीन में जो इंटरेक्शन होता है उससे भी ये प्रिवेंट करते हैं। ठीक है, तो इसमें कौन कौन सी कोटिंग की यूज़ की जाती है, ओलियो रेजिन्स, फिनोलिक, विनाइल और एपॉक्सी कोटिंग की यूज़ की जाती है एज एन कोटिंग मटेरियल। ये सारे क्या हैं, इसके एग्जाम्पल्स हैं।
जो टिन प्लेट स्टील कंटेनर्स होते हैं उसको टॉपिकल एरोजल्स के प्रिपरेशन के लिए यूज़ किए जाते हैं, उनको स्टोर करने के लिए, उनके पैकेजिंग के लिए यूज़ किए जाते हैं। नेक्स्ट क्या है, एल्यूमिनियम कंटेनर। तो ये जो एल्यूमिनियम कंटेनर्स होते हैं स्टूडेंट, इनका जो वेट होता है वो लाइट होता है एंड ये लेस प्रोन होते हैं to the corrosion as compare to other metals, ठीक है। तो ये जो एल्यूमिनियम के जो कंटेनर्स होते हैं ये क्यों यूज़ किए जाते हैं, जो मेट्रेट डोज इनहेलर्स होते हैं इनके लिए यूज़ किए जाते हैं एंड जो टॉपिकल एरोजल्स होते हैं इनको भी स्टोर करने के लिए यूज़ किए जाते हैं, इनकी पैकेजिंग के लिए। तो इसमें भी कोटिंग होती है, तो किसकी कोटिंग होती है, एपॉक्सी, विनाइल और फिनोलिक रेजिन्स की कोटिंग्स होती हैं। कहाँ होती है, कंटेनर्स के इनसाइड। तो इससे क्या होता है स्टूडेंट, जो इंटरेक्शन होता है between the formulation and aluminium, ये क्या होता है, रिड्यूस हो जाता है। ये, ये सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं student, leakage, incompatibility and corrosion से सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं। एंड ये डिफरेंट फॉर्म्स में भी, साइज़ में भी अवेलेबल होते हैं, वेरीज, वेरीज के साइज़ अवेलेबल होते हैं like ten M L to thousand M L के। नेक्स्ट हमारा थर्ड क्या है, मेटल स्टेनलेस स्टील कंटेनर्स। तो ये स्टेनलेस स्टील के जो कंटेनर्स होते हैं स्टूडेंट, ये बहुत ज़्यादा टेम्परेचर को भी टॉलरेट कर सकते हैं, स्ट्रॉन्ग होते हैं, नॉन रिएक्टिव होते हैं। इनकी जो मेन लिमिटेशन क्या होती है स्टूडेंट, ये हाई कॉस्ट के होते हैं एंड इनको ईजिली हम मोल्ड नहीं कर सकते हैं, इनको मोल्ड करने में बहुत डिफ़िकल्टी आती है। ये देख सकते हैं आप, ये सारे कंटेनर्स हैं, इनका डायग्राम। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं प्लास्टिक कंटेनर्स के बारे में। तो ये किसके बने हुए होते हैं, पॉलीप्रोपिलीन और एसिटल रेजिन्स के बने हुए होते हैं। ये हाई प्रेशर को भी टॉलरेट कर सकते हैं, नॉन फ्रेगाइल होते हैं, लाइट वेट होता है इनका, चीप होते हैं। एंड जो ये क्या होते हैं, ये कम यूज़ होते हैं। क्यों? Because इनमें जो इनका जो कंटेनर, कंटेनर में जो फॉर्मुलेशन प्रेजेंट होता है, ये जो कंटेनर के सरफेस से क्या होता है, एब्जॉर्ब हो जाता है, इसीलिए इनका यूज़ कम होता है। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे हम वॉल्स के बारे में। तो स्टूडेंट, ये इनका वॉल्स का क्या रोल है, ये क्या रोल प्ले करते हैं? तो ये क्या करते हैं, जो भी हमारा ड्रग है उसका जो डिज़ायर फॉर्म में वो प्रेजेंट होता है इनसाइड द कंटेनर, उसको डिलीवर करते हैं उसी फॉर्म में, ठीक है। एंड जो भी प्रोडक्ट का जो फ्लो होता है, प्रोडक्ट जो भी इनसाइड द कंटेनर प्रेजेंट होता है, जो उसका प्रोडक्ट का फ्लो होता है, उस प्रोडक्ट के फ्लो को मेंटेन करते हैं, रेगुलेट करते हैं, ठीक है। तो इनके दो वर्क हो गए। फर्स्ट ये क्या करते हैं, डिज़ायर फॉर्म में ड्रग को डिलीवर करते हैं एंड जो भी फ्लो है प्रोडक्ट कॉन्सेंट्रेट का उसको क्या करते हैं, मेंटेन करते हैं, बैलेंस करते हैं, रेगुलेट करते हैं।
तो ये जो भी हम वॉल्व का सिलेक्शन कैसे होता है स्टूडेंट, ये जो भी हम वॉल्व सिलेक्ट कर रहे हैं वो क्या करना चाहिए, जो भी हम प्रेशर अप्लाई कर रहे हैं प्रोडक्ट कॉन्सेंट्रेट से या कंटेनर से, उसे वो टॉलरेट करना चाहिए, इतना उसमें कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि वो हाई प्रेशर पे भी स्टैंड कर सके, ठीक है। एंड ये कोरोजन रेजिस्ट होना, रेजिस्टेंट होना चाहिए। दो टाइप्स के वॉल्व्स अवेलेबल होते हैं, continuous spray valve and metering valve. Let's talk about the basic component of the valve. तो as you can see in the diagram student, first हम बेसिक कंपोनेंट देख लेंगे, उसके बाद उनके अरेंजमेंट देखेंगे। तो ये क्या है, ये एक्चुएटर है, ये माउंटिंग कैप है, ये स्टेम है, ये है हमारे स्टेम गैस्केट, ठीक है, ये स्प्रिंग है, ये बॉडी है वॉल बॉडी, और ये हमारा डिप ट्यूब, ठीक है। अब इनकी अरेंजमेंट देख लेते हैं। तो स्टूडेंट ये जो हमारा एक्वेटर होता है वो सबसे अबव साइड पे होता है, आउटर से अगर हम आउट टू इन देखेंगे तो सबसे बाहर क्या होता है, हमारा एक्चुएटर होता है। Then हमारे माउंटिंग कप होते हैं। Then ये हमारा क्या है, stem and mounting gasket. Gasket का क्या रोल होता है स्टूडेंट, ये क्या करते हैं, ये जो हमारे वॉल की असेंबली होती है ना उसको किस प्लेस पे होल्ड करके रखते हैं। स्प्रिंग प्लस हाउसिंग, ये स्प्रिंग है प्लस हाउसिंग है। एंड लास्टली क्या है हमारा डिप ट्यूब। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टूडेंट, ये जो ब्लू वाला है, ब्लू वाला पार्ट, ये क्या है हमारा प्रोपेलेंट होता है, इस पर हाई प्रेशर होता है। नीचे क्या है प्रोडक्ट कॉन्सेंट्रेट। तो जब हम एक्चुएटर पे जब प्रेशर अप्लाई करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस एरो पे, जब हम एक्चुएटर पे प्रेशर अप्लाई कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, ये जो प्रेशर है वो प्रोडक्ट पे जा रहा है। एंड जो हमारा प्रोडक्ट है वो डिप ट्यूब की मदद से, ये जो पूरी वॉल की असेंबली है इसकी मदद से एक्सपेल हो जा रहा है, एक्सपेल हो रहा है आउट ऑफ द कंटेनर। तो hope you will understand this. तो फर्स्ट पार्ट क्या होता है इसका, एक्चुएटर। स्टूडेंट एक्चुएटर में क्या होता है, एक बटन होता है जिससे जो हमारा वॉल्व होता है वो ओपन एंड क्लोज होता है, मीन्स ऑन ऑफ होता रहता है, ठीक है। तो कुछ एक्चुएटर ऐसे होते हैं जिसमें मैकेनिकल ब्रेकअप डिवाइसेस होते हैं। तो ये एक्चुएटर किसके बने हुए होते हैं, प्लास्टिक के बने हुए होते हैं। ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, like spray actuator, foam actuator, solid stream actuator, metered dose inhaler. ये सारे क्या हैं इसके डिफरेंट फॉर्म्स है। ये जो डिफरेंट फॉर्म्स है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्या है, स्टेम। स्टेम क्या करता है स्टूडेंट, ये जो हमारे एक्चुएटर है उसको सपोर्ट करता है। एंड जो भी हमारा जिस भी फॉर्म में हमारे product concentrate inside the container present होते हैं उसी फॉर्म में जो क्या करता है उसको डिलीवर करता है प्रोडक्ट को, ठीक है।
ये किसके बने हुए होते हैं? नायलॉन, डेलरीन, ब्रास और स्टेनलेस स्टील के बने हुए होते हैं। नेक्स्ट थर्ड क्या है हमारा? गैस्केट। अब गैस्केट क्या करता है? ये लीकेज से बचाता है, लीकेज से प्रिवेंट करता है। जो भी हमारे फॉर्मुलेशन कंटेनर के अंदर प्रेजेंट होते हैं इनसाइड द कंटेनर, ये क्या करता है? उसके लीकेज से प्रिवेंट करता है। एंड ये जो हमारे असेंबली होती है, वॉल असेंबली, उसको क्या करता है? होल्ड करके रखता है उसकी प्लेस पे। मोस्टली ये किसके बने हुए होते हैं? नेचुरल और सिंथेटिक रबर्स के। तो इसमें भी कौन कौन से रबर्स होते हैं? Buna and and neoprene rubbers use किए जाते हैं गैस्ट्रिक मटेरियल, गैस्ट्रिक मटेरियल के तौर पर, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? फोर्थ, स्प्रिंग। तो स्प्रिंग क्या करता है स्टूडेंट? गैस्ट्रिक क्या कर, गैस्केट क्या कर रहा था स्टूडेंट? ये वॉल्व को होल्ड कर रहा था, लेकिन यहाँ पर स्प्रिंग क्या करता है? गैस्ट्रिक को होल्ड करता है, ठीक है, उसकी प्लेस पे। एंड ये किसके बने हुए होते हैं? स्टेनलेस स्टील के। हम नेक्स्ट फिफ्थ आते हैं हम माउंटिंग कप पे। तो ये जो माउंटिंग कप होता है उसके हम क्या कहते हैं? फिरोल कहते हैं। ये किससे अटैच होते हैं? कंटेनर से। एंड ये क्या करते हैं? ये जो हमारे वॉल्व होता है ये भी गैस किट की तरह होते हैं, गैस किट का ही वर्क करते हैं। ये जो हमारे वॉल्व्स होते हैं उसको उसकी प्लेस पे क्या करते हैं? होल्ड करके रखते हैं। तो ये इनमें कोटिंग होती है, तो ये सिंगल या डबल कोटिंग भी हो सकती है। किसकी होती है? एपॉक्सी और विनाइल कोटिंग होती है, ताकि जो भी अनडिजायर्ड इंटरेक्शन होता है उसे प्रिवेंट कर सकें, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है? सिक्स्थ, हाउसिंग और वॉल बॉडी। तो ये जो हमारा हाउसिंग जिसे हम वॉल बॉडी भी कहते हैं, ये क्या होते हैं? हम ये कहाँ लोकेटेड होते हैं? जो हमारा माउंटिंग कप होता है उसके एकदम बिलो, जस्ट बिलो, उसके जस्ट बिलो क्या होते हैं? ये प्रेजेंट होते हैं, वहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। और ये किसके बने हुए होते हैं? नाइलॉन और डेलरिन के बने हुए होते हैं। इनका वर्क क्या होता है स्टूडेंट? ये जो हमारे डिप ट्यूब, स्टेम, एक्वेटर होता है उनको कनेक्ट करने का काम करते हैं ये। तो ये भी क्या करते हैं, जो हमारे इनमें एक ऑर्फिस प्रेजेंट होता है। तो स्टूडेंट ये जो भी हमारा जैसा प्रोडक्ट है वो कितना अमाउंट में डिलीवर हो रहा है, उसका क्या रेट है एंड कौन से फॉर्म में ये डिलीवर होगा, जो हमारा प्रोडक्ट एमिट हो रहा है वो कौन से फॉर्म में एमिट होगा, ये सब किसके द्वारा डिटरमाइन किया जाता है? ऑरिफिस के द्वारा डिटरमाइन किया जाता है। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे डिप ट्यूब के बारे में। तो स्टूडेंट ये जो डिप ट्यूब होते हैं ये किसके बने हुए होते हैं? पॉलीइथिलीन और पॉलीप्रोपिलीन के बने हुए होते हैं। ये कहाँ से कहाँ तक होते हैं? जो हमारा हाउसिंग बॉडी जिसे हम वॉल बॉडी भी कहते हैं, उससे जो हमारे inside the container means down to the product concentrate, means जो हमारा लास्ट जो प्रोडक्ट कॉन्सेंट्रेट होता है वहाँ तक ये प्रेजेंट होते हैं। इनका वर्क क्या होता है? ये जो हमारा फॉर्मुलेशन होता है कंटेनर से वॉल तक ये क्या करते हैं, हमारे जो फॉर्मुलेशन को डिलीवर करते हैं।
तो स्टूडेंट ये जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है इसमें क्या है, जो हमारा इनर डायमीटर होता है डिप ट्यूब का, जो डिप ट्यूब का हमारा इनर डायमीटर होता है वो किसके ऊपर डिपेंड होता है, विस्कोसिटी पे, एंड जो उसका रेट होता है, कितने रेट में जो हमारा प्रोडक्ट है उसको डिलीवर करता है वो उस पर डिपेंड होता है, ठीक है। तो एज ये क्या होता है, जो हमारा इनर डायमीटर होता है डिप ट्यूब का वो विस्कोसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो जितना ज़्यादा विस्कस हमारा जो प्रोडक्ट है वो जितना ज़्यादा विस्कस होगा उतना ही, उतना ही थिक क्या होगा हमारा, उतना ही ज़्यादा डायमीटर इंक्रीज़ होगा। लेकिन जितना ज़्यादा हमारा प्रोडक्ट विस्कस नहीं होगा, जितना कम विस्कस होगा उतना ही थिन होगा हमारा डिप ट्यूब, ठीक है, उसका डायमीटर उतना ही कम होगा। तो the diameter of the dip tube increases with an increase in the viscosity of the formulation. तो जितना ज़्यादा हमारा विस्कोसिटी होगा फॉर्मुलेशन का उतना ही ज़्यादा क्या होगा हमारे डिप ट्यूब का डायमीटर होगा, इंक्रीज होगा। तो for less viscous solution, less viscous solution के लिए क्या होता है स्टूडेंट, जो इनर डायमीटर होता है उसकी रेंजेस क्या होती है, zero point one two inches to zero point one two five inch. And जो ज़्यादा विस्कस होते हैं तो उनका इनर डायमीटर क्या होता है, वो लार्ज होता है एज zero point one nine five inch, ठीक है। ये सारे थे इसकी वैल्यू, जो भी वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हाईलाइटेड पॉइंट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ टॉपिक के अच्छे से प्रिपरेशंस करें। We wish you all the best for your preparations. Thank you so much student for watching this video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स मिलते रहें, एंड शेयर करें ताकि दूसरे स्टूडेंट्स को भी हमारी वीडियो से बेनिफिट मिले। कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको हमारा एफर्ट कैसा लग रहा है। अगर आप चाहें हमें तो INSTAGRAM और टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो स्टूडेंट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसके नेक्स्ट पार्ट के साथ। Till then bye bye.